Hello kids, welcome to ps tutorial. Today we are going to study English of Standard 3rd, lesson number 8, A Honey Bee Speaks. Okay kids, a monologue. Kids, monologue का मतलब होता है जब कोई इंसान या कोई भी खुद से बात करता हो। हम करते ना कभी कभी खुद से बात, खुद के माइंड में सोचते और खुद से बात करते। जब हम खुद से बात करते हैं उसे monologue कहते हैं। ओके, तो देखते हैं ये honey bee का monologue है। honey bee पता है ना सबको, मधुमक्खी। तो honey bee खुद से बात कर रही है, ठीक है। देखते हैं वो खुद से क्या बातें कर रही है। हम्म हम्म what maybe a lazy bee. वो honey bee क्या कहती है, क्या मैं लेजी बी हूँ? You think I simply have fun all day among the flowers. आपको लगता है कि मैं पूरे दिन मज़े करती हूँ अलग अलग फ्लावर्स पे जा जाके? Oh no, when I am flitting from flowers to flower I am actually very hard at work. मधुमक्खी कहती है कि जब मैं एक फ्लावर से दूसरे फ्लावर्स का जूस निकालती ना मधुमक्खी, फ्लिटिंग कहते हैं उसे, जब मैं फ्लिटिंग करती हूँ अलग अलग फ्लावर्स पे तो ये जो है वो सबसे हार्ड काम है। And that's why I am called not a lazy bee but a busy bee. इसलिए मुझे लेजी बी नहीं कहते, क्या कहते हैं, बिजी बी कहते, क्योंकि मैं बहुत ही बिजी हूँ। Come, I will show you my house and tell you what a lot of work we bees do all our life. Hmm, bee कह रही है कि आओ मैं तुम्हें अपना घर दिखाती हूँ और ये भी दिखाती हूँ कि क्यों हम लोग इतने काम करते, पूरी लाइफ हम अपने हार्ड वर्क ही करते। देखो ये जो है ये हनी कॉम्ब है, honey bee का हाउस है। देखा है ना सबने, कहीं ना कहीं आप लोग ने देखा ही होगा honey bee का house. My house is called a honeycomb. It's a big house with thousands of rooms और सेल्स। मेरे जो घर है वो हनी कॉम्ब कहते हैं उसे, और वो एक बहुत बड़ा घर है जिसमें बहुत सारे रूम्स हैं। Each room has six equal sides, और हर एक रूम में सिक्स इक्वल साइड्स है। मतलब सी ये जो एक एक रूम है, ये एक एक सेल को ये रूम कह रही है। कितने साइड्स है इसके, हेक्सागोन शेप का है ना ये हर एक सेल, तो ये सिक्स साइड्स का है। तो कह रही है कि मेरा घर जो है वो सिक्स साइड्स का है। अभी हमारा घर कितने साइड्स होते हैं, वॉल कितने होते हैं हमारे घर में, फोर वॉल्स होते हैं, राइट। बट honey bee के घर में हर एक रूम में सिक्स वॉल्स है। We take a lot of care to build it. We even produce the material for building the comb. It's called bee wax. और हम ये घर बनाने के लिए बहुत मेहनत करते हैं। हम मटेरियल भी बनाते हैं ये घर बनाने के लिए, जिसे कहते हैं bee wax.
ये सब honey bee खुद से कह रही है। Do you know when I was very young I used to stay at home, but even then I had to do a lot of work. Hmm, वो कहती है कि तुम्हें पता है जब मैं बहुत यंग थी, जब मैं छोटी थी, तब मैं घर पर ही रहती थी, पर तभी भी मुझे घर पर बहुत सारे काम करने पड़ते थे। I had to look after the larvae, the babies that would grow into bees. मुझे लार्वीज का ध्यान रखना पड़ता था। लार्वीज वो होते हैं जो छोटे छोटे बीज होते हैं जो एक दिन बड़े होके बीज बन जाते हैं। बीज के, honey bee के जो बच्चे होते हैं उन्हें लार्वी कहा जाता है। तो मैं ये सारे छोटे छोटे लार्वीज का ध्यान रखती थी। I had to feed them and protect them. मैं उन्हें खाना खिलाती थी और उनकी रक्षा करती थी। If everyone, if anyone came near our comb to disturb it, I was ready with my weapon, a sting. और अगर कोई मेरे कोम्ब के पास आता था हमारे और कोई अगर डिस्टर्ब करने की कोशिश करता था तो मैं अपने हथियार के साथ तैयार रहती थी। I am not only a worker, I am also a soldier. Be aware, don't trouble me. मैं ना ही एक वर्कर हूँ बल्कि एक सोल्जर भी हूँ, तो मुझसे अवेयर रहना, मुझसे मुझे तकलीफ़ मत देना। ऐसा honey bee कहती है। वो खुद से, वो अपने मन में ही इंसानों से बात कर रही है, क्योंकि किसी से किसी से उसने सुना कि honey bee जो है वो बहुत लेज़ी होती है, इसीलिए वो अपने मन में ही इंसानों से बात कर रही है, एक्सप्लेन कर रही है कि मैं लेज़ी बी नहीं हूँ, मैं बहुत ही बिजी बी हूँ। Hmm, well, to go back to the comb, I had to keep the comb cool by fanning it with my wings. और जब मैं वापस जाती हूँ अपने कोम में, अपने घर में, तो मुझे उसे ठंडा रखना पड़ता है अपने विंग से, मतलब ऐसा विंग्स हिला हिला के वो क्या करती है, अपने घर को ठंडा रखती है। Then I had to keep the house in order, put away all the honey and food that other bees brought from the flower. और मैं क्या करती थी, सारे हनी और सारे फूड्स को अच्छे से सही जगह पे रखती थी। जो बहुत सारी अलग-अलग जो बीज है उसके घर में जो रहती है, उन्होंने जो लाया है अलग-अलग फ्लावर्स से निकाल के, मैं उन्हें अच्छे से सही जगह पर रखती थी। जैसे हमारी मम्मी शॉपिंग करके लाती है, दाल, राइस, गेहूँ ये सब लाती है, शक्कर, नमक, तो क्या करती है मम्मी आके ऐसे ही घर में फेंक देती है क्या? नहीं, अलग-अलग डब्बे में अच्छे से ऑर्डर में रखती है ना। उसी तरह इसका काम था जब ये यंग थी, घर को अपने ठंडा रखना, छोटे-छोटे लार्वीज को जो बीज के बच्चे होते हैं उनको प्रोटेक्ट करना, खाना खिलाना और जो बीज ने फ्लावर में से लाया है हनी उसको अच्छे से रखना।
But luckily I had hundreds of other bee working with me. पर मैं क्या थी, बहुत लकी थी क्योंकि मेरे साथ और सौ से भी ज़्यादा बीज थी जो मेरा काम में हेल्प करती थी, जो मेरे साथ ये सारे काम करती थी। We all work together without ever fighting. That's one reason why we can build such perfect and beautiful houses. और हम सब एक साथ रहते थे बिना लड़ाई झगड़ा किए, और यही रीज़न है कि हम इतना परफेक्ट और ब्यूटीफुल घर बनाते हैं अपने लिए, और इतना बड़ा घर भी बनाते हैं, right? Yes, I helped with the house building too. We keep making our house bigger and bigger to make rooms for the babies and for the food and honey we gather. वो कहती है कि हाँ, हम लोग अपना घर खुद भी बना खुद बनाते हैं और हम अपना घर बड़ा बड़ा और और बड़ा करते जाते हैं और ज़्यादा रूम्स बनाते जाते हैं ताकि जो बेबीज़ है वो बड़े होंगे तो उन्हें भी रूम चाहिए होगा, राइट? तो बेबीज़ के लिए रूम बनाते हैं, जो हनी हम फूड लेकर आते हैं वो सब रखने के लिए भी हम घर बनाते रहते हैं। तो हमारा घर क्या होता है, धीरे धीरे और बड़ा और बड़ा होते जाता है। When I become older I begin to fly out of the comb to gather nectar. I take the nectar and pollen from the flowers and carry them back to the comb. और जब मैं बड़ी हो गई तो मैं भी घर के बाहर जाने लगी काम करने के लिए, और मैं क्या कलेक्ट करके लाती थी, नेक्टर और पोलन लेकर आती थी वापस कोम में फ्लावर्स पे से निकाल के। Nectar is the sweet juice in flower and pollen is the yellow powder stuff you see on the flower. और नेक्टर क्या होता है, नेक्टर जो फ्लावर में से मीठा सा जूस हम लोग निकालते हैं वो उसे नेक्टर कहते हैं। और पोलन एक येलो कलर का पाउडर होता है फ्लावर्स के ऊपर, उसे पोलन कहते हैं। तो मैं वो दोनों लेकर आती थी घर। I visit hundreds of flowers and make several trips every day without wasting even a single moment. और मैं रोज़ सौ से भी ज़्यादा फ्लावर्स पर जाती थी ये काम करने के लिए और एक भी मिनट, एक भी सेकंड वेस्ट नहीं करती थी। The nectar from the flowers is too thin. We bees turn it into sweet thick honey that you like. और जो फ्लावर्स का जो नेक्टर होता है, जो स्वीट जूस होता है ना, वो बहुत ही पतला होता है और हम बीज क्या करते हैं, उसे थिक हनी के रूप में कन्वर्ट करते हैं जो आप लोग को बहुत पसंद है। It's only because you called me lazy bee that I stopped and explain all it to you. Otherwise I have not a moment to lose. Bye. अभी honey bee क्या कह रही है कि मैं बहुत ही बिजी हूँ, मैं लेज़ी भी नहीं हूँ, बट आपने मुझे लेज़ी भी कहा इसलिए मैं रुकी और आपको ये सारी चीज़ें एक्सप्लेन की। अदरवाइज़ मेरे पास बहुत सारे काम है करने के लिए और एक भी मिनट नहीं है वेस्ट करने के लिए। Bye bye.
किड्स, तो आपको ये honey bee का monologue समझ में आया होगा अच्छे से, आई होप। और अगर आपको अच्छा लगा है ये वीडियो तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ऐसे ही पढ़ने के लिए और इजी एक्सप्लेनेशन देखने के लिए। Okay friends, thank you for watching.